साथियों, 21 सदी के भारत के लिए जिस तरह एनर्जी सिकुरिटी जरूरी हैं, उसी तरह बॉर्टर सिकुरिटी भी महत्वपूर्ण है और मेरा सुरू से एक कमिट्मेंट रहा है कि पानी की कमी की वज़े से न लोगों का विकास रुखना चाहिए और नहीं किसी खेत्र का विकास रुखना चाहिए पानी को लेकर भी गुजरात ने जो काम किया है, वो आज देश के लिए दिशा दर्शक बना है एक समय था, जब कच्छ में मान नर्वदा का पानी पहुँचाने की बात की जाती थी, तो कुछ लोग मजाक उड़ाते थे वो यही कहते थे, तो राजनीतिक बाते हैं होना वाला कुछ नहीं है, कभी-कभी लोग कहते थे, 600-700 किलोमेटर दूर मान नर्वदा, वहाँ से पानी यहां कैसे पहुँच सकता है, यह कभी भी नहीं होगा आज कच में नर्वदा का पानी भी पहुँच रहा है, और मान नर्वदा का आशिरवाद भी मिल रहा है कच का किसान हो, या सरहत पर खड़ा जवान, दोनों ही, दोनों के लोगों के, पानी की चिंता दूर हुई है मैं यहां के लोगों की विशेश प्रसंसा करूंगा, जिनोंने जल समुरक्षन को एक जन आंदोलन में बदल दिया गाउं गाउं में लोग आ गया आए, पानी समीतिया बनी, महिलाओं ने भी मोर्चा संभाला चेक डेम्स बनाए, पानी की टंकिया बनाई, नहरे बनाने में मदद की मैं वो दिन कभी बूल नहीं सकता, जब नर्वदा का पानी यहां पहुंचा था, वो दिन मुझे बराबर याड़ जिस दिन मा नर्वदा का पानी पहुंचा, शायद दुनिया में कहीं पर भी कच्छी होगा, दुनिया में कच्छ के दूर सुदूर रहने वाला कोई कच्छी होगा, जब नर्वदा मा यहां कच्छ की धरती पर पहुंची थी, हर किसी की आंख में हर्ष के आंसू बेह रहे थी, वो दिर्द से मैंने देखा, पानी क्या है, यह कच्छ के लोग जितना समझ सकते हैं, शायद कोई